Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं कक्षा छठवीं के विषय विज्ञान का जो पेपर आपका होने वाला है। यहाँ पर समय अवधि आपको तीन घंटे की मिलने वाली है। यह हमारा सेट ए है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अर्धवार्षिक मूल्यांकन प्रश्न पत्र 2022-23 का हल यहाँ पर हम देखने वाले हैं। ये पेपर आपका हंड्रेड परसेंट रियल होने वाला है, तो आप अच्छे से इसको लिख कर याद कर लीजिएगा और यही आपको पेपर में मिलने वाला है, तो याद कर लीजिए अच्छे से। यहाँ पर यदि चैनल पर पहली बार आए हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ जो बेल आइकन है उसे ऑन कर लीजिए, जिससे कि आपको आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ पर देख लीजिए, आपको अपना नाम भरेंगे यहाँ पर, यहाँ पर पिताजी का नाम, यहाँ पर शाला का नाम लिखेंगे यानी स्कूल का नाम, यहाँ पर लिखेंगे ब्लॉक, और यहाँ पर लिखना है आपको ज़िले का नाम, और यहाँ पर लिखना है अपना रोल नंबर। यदि आपको इस जानकारी से संबंधित कोई भी कन्फ्यूज़न है, यदि कोई समस्या है तो आप अपने शिक्षक से पूछ सकते हैं बेधड़क होके, क्योंकि वो शिक्षक इसी कार्य के लिए रखे जाते हैं कि आपकी जो कोई भी समस्या है वो आपका सॉल्व करें। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर आपको प्रश्नों की संख्या यहाँ पर बाईस मिलने वाली है और यहाँ पर आपको पूर्णांक मिलने वाला है यहाँ पर पचास नंबर का। तो आपके पचास में से पचास नंबर आने वाले हैं यदि आप ये पेपर देख के जाते हैं तो। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया हमारा, तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया गया हमारा, यहाँ पर कार्य यहाँ पर प्रारंभ करना है, वर्कशीट पर कार्य यहाँ से प्रारंभ करें। तो पहला क्वेश्चन दिया गया, इसको देख लीजिए। प्रश्न को पढ़कर नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर लिखिए। ये निर्देश दिया गया था। सोनू ने चींटियों की कतार के बीच में पेंसिल रखकर उनका रास्ता रोका तो कुछ चींटियां अपने कतार से अलग चलने लगीं, ऐसा क्यों हुआ? तो ऑप्शन दिया गया है, देखिए यहाँ पर, तो ऑप्शन देख लेते हैं। वे रास्ता भटक जाती हैं, वे घबरा जाती हैं, उन्हें अपने साथी चींटी की गंध नहीं आती, वे अपने साथियों को ढूँढने लगती हैं। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, कि उन्हें जो गंध रहती है उनकी एक दूसरे की, तो वो क्या पेंसिल रख देते हैं, उससे जो गंध है वो कट जाती है लाइन, इसलिए गंध नहीं आती उन्हें, तो इसलिए वो इधर उधर भटकने लगती हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया है, तो अगला क्वेश्चन देखेंगे सेकंड। तो ये दिया गया है, कुछ पक्षियों की दृष्टि इतनी तेज होती है कि वे हमसे चार गुना अधिक दूरी, दूरी से वस्तु को देख सकते हैं, ऐसे पक्षियों का समूह कौन सा है? तो यहाँ पर ऑप्शन देख लीजिए, ये दिए गए हैं, अच्छे से याद करना है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है मोर मुर्गा चील, गिद्ध कौआ कौआ, या चीलबाज गिद्ध, यहाँ पर मोरबाज कौआ। तो सही हो जाएगा आपका चीलबाज गिद्ध। इनको क्या है कि चार गुना दूर अधिक दिखता है। यदि हमें दस किलोमीटर देख सकते हैं तो वो चालीस किलोमीटर तक देख सकते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया, इसको देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पहला क्या दिया गया है, देखिए यहाँ पर, जब एक बर्तन में तेल और पानी मिलाया जाता है तो निम्नलिखित में से क्या होगा? पहले लिखा है तेल नीचे बैठ जाएगा और पानी ऊपर तैरेगा, या फिर पानी नीचे बैठ जाएगा तेल ऊपर तैरेगा, तेल और पानी दोनों आपस में मिल जाएंगे, या तेल और पानी अलग-अलग कई परतें बनाएंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी, यानी पानी नीचे बैठ जाएगा और तेल ऊपर तैरने लगेगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्रदूषण रहित वाहनों का समूह बताना है। तो देखिए प्रदूषण रहित मतलब जो धुआं नहीं देते हैं। तो पहला ऑप्शन है हमारा यहाँ पर जहाज, कार और ऑटो रिक्शा, ये धुआं देते हैं। इसके बाद ट्रक, बस, स्कूटर, ये भी धुआं देते हैं। और यहाँ पर बस, कार, रेलगाड़ी, तो ये भी धुआं देते हैं इनमें से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा साइकिल, बैलगाड़ी और घोड़ा गाड़ी। ये, ये दोनों ऐसे ही हैं, ये तीन चीज़ें जो धुआं नहीं देते हैं इन ग्रुपों में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया गया हमारा, बीजों को अंकुरित करने के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है। यानी ये हमें बीजों को यदि अंकुरित करना है यानी जमाना है तो इसके लिए हमें क्या-क्या चीज़ चाहिए। तो इसके लिए बीजों को पानी में डुबो कर रखना चाहिए, बीजों को धूप में रखना चाहिए, बीजों को गीले कपड़े में लपेट कर रखना चाहिए, बीजों को डिब्बे में बंद करके रखना चाहिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बीजों को गीले कपड़े में लपेट कर रखना चाहिए, तो बहुत जल्दी अंकुरित हो जाते हैं यानी जम जाते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है हमारा छठवां। तो क्वेश्चन नंबर छः इसको अच्छे से देख लीजिए। ये रहा, निम्न में से कौन सी वस्तु पानी पर तैरती है। तो पानी पर कौन सी वस्तु तैरती है? ऑप्शन है पहला पत्थर, सुई, प्लास्टिक से बनी गेंद या लोहे की कील। तो ये आपका नॉर्मल है, आप खुद बता सकते हैं पानी में कौन सी वस्तु नहीं डूबेगी हमारी। तो यहाँ पर तैरने लगी और तो प्लास्टिक की गेंद तैरने लगी, वही नहीं डूबेगी। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है हमारा सातवां, निम्न में यहाँ लिखा है इनमें से कौन सा पौधा हवा के द्वारा अपने बीजों का प्रकीर्णन करता है। प्रकीर्णन क्या होता है? जैसे मान लीजिए यहाँ पर कोई पेड़ लगा हुआ है, इसके जो पत्तियां हैं यानी फल हैं वो उड़कर बहुत दूर चले जाते हैं, यहाँ से बहुत दूर चले जाते हैं, जैसे कि 500 मीटर दूर तक। तो इस प्रकार के जो प्रकीर्णन करने वाले पौधे होते हैं उनको बोला जाता है। तो पहला ऑप्शन दिया आक, नारियल, आम और कमल। तो आप देख सकते हैं नारियल का तो इतना बड़ा फल होता है कि वो थोड़े ही दूर नहीं जा सकता उड़कर, आम भी नहीं उड़ सकता, और कमल के कोई फल है वो नीचे ही रहते हैं जल के। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा आक, ध्यान रखेंगे। इसके बाद अगला लिखा है चींटी अपने भोजन को कैसे पहचान सकती है। पहला ऑप्शन दिया हमारा देखकर, दूसरा दिया सूंघ कर, तीसरा दिया स्पर्श द्वारा, चौथा लिखा है सुनकर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर स्पर्श द्वारा। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया यहाँ पर पाँच। तो पाँच में देख लीजिए अच्छे से।
यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पर लिखा है नौवां प्रश्न, एक गिलास पानी में साबुत नींबू को हम तैरा पाएंगे जब हम, यानी यदि हमारे पास कोई नींबू है जो हमने सीधा रखा है उसको हमें यदि पानी पर तैराना तो क्या करेंगे हम। तो इसमें देखिए ऑप्शन दिए गए हैं, पानी को गर्म करेंगे, पानी को ठंडा करेंगे, पानी में नमक डालेंगे, पानी में बर्फ़ डालेंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नमक डालेंगे। क्या हो जाएगा हमारा, तो पानी में हम क्या डालेंगे, नमक डालेंगे तैराने के लिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा दस। तो क्वेश्चन नंबर दसवां देख लीजिए, ये रहा क्वेश्चन नंबर दस। तो क्या लिखा है, रात के समय बाघ अपने शिकार की स्थिति का पता करने के लिए अपने शरीर के किस अंग की सहायता लेता है। ऑप्शन दिया गया है आपका, ऑप्शन में देख लीजिए क्या क्या दिए गए हैं, कान, नाक, मूछ और आंखें। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर मूछों का। यहाँ पर वो प्रयोग क्या है, मूछ है उसकी, मूछों के बाल हैं वो हिलने लगते हैं, इसके द्वारा वो पता चल जाता है उसे कि आगे, आगे हमारा शिकार है। तो आशा है कि आपने अच्छे से देखा होगा यहाँ तक का वीडियो। तो इसको अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा, एक से लेकर दस तक का हमने कंप्लीट कर लिया। अगले वाले वीडियो में हम अगले ग्यारहवें क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।